जय हिंद दोस्तों। तो आज हम डिस्कस करेंगे ह्यूमन रिप्रोडक्शन के टॉप 20 PYQ जो आने वाले एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा। तो आप लोग के डिमांड पे लेके आए हैं। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन, और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो इसका पीडीएफ के लिए जो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे इसका पीडीएफ प्रोवाइड कर दिया जाएगा। और जब भी आपको टाइम मिले देखते रहिएगा। ये सारे क्वेश्चन जो है बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है आपके एग्ज़ाम के लिए, यानी कि समझिए यही क्वेश्चन आ जाएगा आपका एग्ज़ाम में, जो नीट का एग्ज़ाम देने जाएंगे। तो जैसे ही एग्ज़ाम देंगे तो आपको ये क्वेश्चन सामने दिखेगा, फिर आके आप कमेंट में ज़रूर कीजिए, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, बोलेगा आप जो बोले थे वही क्वेश्चन आ गया डायरेक्ट। तो चलिए समझते हैं सबसे पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर वन है कि what is true of cleavage. Cleavage के लिए क्या सही है? तो पहले समझते हैं कि क्लीवेज है क्या। क्लीवेज होता है रैपिड डिवीजन, यानी कि जैसे ही जायगोट बनता है, तो जायगोट कैसे बनता है, जब मेल गेमिट और फीमेल गेमिट फ्यूज़ करता है तो जायगोट बनता है। उसके फलस्वरूप उसमें क्या होगा, डिवीज़न होगा, रैपिड डिवीज़न होगा, जिसे हम क्लीवेज बोलते हैं। वो फिर एक से दो सेल बनेगा, यानी कि दो ब्लास्टोमर में कन्वर्ट हो जाएगा, दो से चार, चार से आठ, यानी कि वो डिवाइड होते होते डिवाइड होते जाएगा, दो से चार, चार हुआ, चार से सोलह, सोलह से बत्तीस, यानी कि उसमें फिर डिफ्रेंसिएशन होगा, फिर एम्ब्रियो बनेगा, आगे का प्रोसेस होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमें सिर्फ ये पूछ रहा है कि क्लीवेज के लिए क्या सही है। तो सबसे पहला पॉइंट दिया हुआ कि डाउटर सेल और ब्लास्टोमर ग्रो इन साइज, यहाँ इन होगा, grow in size equal to the parent cell. गलत बात है, पेरेंट सेल के इक्वल साइज नहीं होगा, वो डिवाइड हो गया, आधी हो जाएगा, दो ब्लास्टोमर कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद लिखा है ब्लास्टोमर सेपरेट, सेपरेट तो होगा नहीं। दूसरा है कि cytoplasm of blastomere increase after each division, नहीं, साइटोप्लाज्म इंक्रीज नहीं करेगा डिवीजन के बाद। तो क्या होगा, तो there is a no growth of daughter cell, daughter cell में ग्रोथ नहीं होगा। जब क्लीवेज होगा तो सिर्फ वहाँ पे डिवीजन होगा, ना ही डाउटर सेल में ग्रोथ होगा और ना ही साइटोप्लाज्म में कोई इंक्रीजमेंट होगा। तो आंसर आपका हो जाएगा डी नंबर। नेक्स्ट है कि स्पर्मियोजेनेसिस, स्पर्मियोजेनेसिस चेंजेज, यानी कि एक होता है स्पर्मियोजेनेसिस, एक होता है स्पर्मिएशन। स्पर्मियोजेनेसिस होता है जब स्पर्मेटिड जो है स्पर्मेटोजोआ में कन्वर्ट होता है, स्पर्मेटोजोआ को ही स्पर्म बोलते हैं, यानी conversion of spermatid into sperm is called spermiation. Answer हो जाएगा डी नंबर।
नेक्स्ट है कि what is total number of polar body form during oogenesis. Oogenesis के दौरान कित Ovary में जो है कितना पोलर बॉडी बनेगा। तो सबसे पहली बात ये जान लीजिए कि फर्स्ट मियोटिक डिवीजन जो है Ovary में होता है। तो फर्स्ट मियोटिक डिवीजन होगा तो जो है प्राइमरी oocyte से सेकेंडरी oocyte बनता है। सेकेंडरी oocyte जो है प्राइमरी oocyte से जब सेकेंडरी oocyte बनेगा तो यहाँ पे जो है एक फर्स्ट पोलर बॉडी बनता है, फिर ये बाहर चल जाता है। तो मतलब कहने का है, कहने का मतलब ये हुआ कि Ovary के अंदर जो पोलर बॉडी बनेगा एक ही बनेगा, लेकिन Ovary के बाहर आएगा तो यहाँ पे फिर सेकंड मियोटिक डिवीजन होगा तो दो बनेगा या तीन बनेगा, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा एक, यानी Ovary के अंदर बोल रहा है तो आंसर एक होगा, Ovary से बाहर बोलेगा तो दो से लेकर तीन पोलर बॉडी बनता है, तो यहाँ पे वन हो जाएगा। नेक्स्ट है कि इन Spermatogenesis, Spermatogenesis में बोल रहा है कि a primary spermatocyte produce four four similar sperm, यानी प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से चार स्पर्म बनता है। तो Ogenesis इन प्राइमरी oocyte, तो Ogenesis में जो है आ, उसमें जो है कितना प्राइमरी oocyte फॉर्म करेगा, तो यहाँ पे आपका हो जाएगा, तो एक प्राइम प्राइमरी oocyte जो है एक बनाएगा, वन बनाएगा क्या, लार्ज एग सेल यानी कि ओवम बनाएगा, और दो से लेकर तीन जो है पोलर बॉडी बनाएगा। ये किसका बात कर रहे हैं हम लोग, प्राइमरी oocyte का। प्राइमरी oocyte में एक ओवम बनता है और दो से लेकर तीन तक पोलर बॉडी बनता है। वहीं पे अगर प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट पे काउंट करेंगे तो प्राइमरी एक प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से चार स्पर्म बनेगा, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा आपका डी। पाँच number, fertilizin are present over, तो यानी फर्टिलाइजिन कहाँ पे होता है प्रेजेंट, तो स्पर्म स्पर्म में होता है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा स्पर्म के हेड पे, यानी कि सी नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है कि फिफ्टी सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, पचास सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट है और फिफ्टी है spermatocyte of in male give rise to, यानी कि फिफ्टी स्पर्मेटो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट है तो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट से दो बनता है स्पर्म, ठीक है, दो बनेगा, तो यानी कि पचास है तो पचास का सौ स्पर्म बन जाएगा, सौ स्पर्म बनेगा। लेकिन सेकेंडरी oocyte में से एक बनेगा क्या, पोलर बॉडी, और एक बनेगा ओवम। तो ओवम ओवा कितना बनेगा, फिफ्टी, और फिफ्टी पोलर बॉडी बनेगा। तो आंसर देखो, सौ स्पर्म यहाँ पे है और यहाँ पे है, और फिफ्टी ओवा यहाँ पे है, सौ ओवा यहाँ पे है, तो ये दोनों तो पहले ही कैंसिल हो गया, तो आंसर ए हो जाएगा।
नेक्स्ट देखो, which is the correct sequence of spermatogenesis. Spermatogenesis के लिए करेक्ट सीक्वेंस क्या है? तो सबसे पहली बात याद रखना है, स्पर्म का जो जर्म सेल होता है, जर्म सेल डिवाइड होकर स्पर्मेटोगोनिया बनाता है। स्पर्मेटोगोनिया में माइटोसिस होता तो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बनाएगा, और मियोसिस फर्स्ट होगा तो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बनेगा। अब मियोसिस सेकंड कंप्लीट होगा तो क्या होगा, स्पर्मेटिड बनेगा और स्पर्मेटिड से स्पर्म बनेगा, जिसे हम बोलते हैं स्पर्मियोजेनेसिस। आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन है कि ब्लास्टोपोर इज, तो ब्लास्टोपोर क्या है? ब्लास्टोपोर की बात कर रहे हैं मतलब ओपनिंग की बात कर रहे हैं। गैस्ट्रोसील का जो ओपनिंग होता है उसे ब्लास्टोपोर बोलते हैं। आंसर हो जाएगा आपका B number. Next question, on fertilization of egg nucleus with nucleus, या स्पर्म का न्यूक्लियस होगा तो क्या बनेगा, आप एम्ब्रियो का फॉर्मेशन करेगा। आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट है secondary oocyte is found in, तो सेकेंडरी oocyte कब बनेगा, आफ्टर फर्टिलाइजेशन कि बिफोर फर्टिलाइजेशन? तो फर्टिलाइजेशन से जस्ट पहले फर्स्ट मियोटिक डिवीजन कंप्लीट होता है तो सेकेंडरी oocyte बनता है, तो आंसर हो जाएगा बिफोर फर्टिलाइजेशन, आंसर हो जाएगा डी। कॉर्पस लूटियम इज, तो कॉर्पस लूटियम जो है कहाँ से बना, जब ग्राफियन फॉलिकल में ओवुलेशन होता है तो जो सेकेंडरी oocyte बाहर आता है, दैट मीन्स ओवम बाहर आता है, ओवुलेशन होता है, वो ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन कराता है, ठीक है। उसके बाद कॉर्पस लूटियम में यानी कि ग्राफियन फॉलिकल कॉर्पस लूटियम में कन्वर्ट हो जाता है और कॉर्पस लूटियम जो है प्रोजेस्ट्रॉन का सिक्रेशन करता है, जिसके वजह से हम ये बोल सकते हैं कि प्रोजेस्ट्रॉन एक हार्मोन है। तो कॉर्पस लूटियम अगर हार्मोन का सिक्रेशन करता है, इसका मतलब वो इंडोक्राइन ग्लैंड का काम करता है। ऐसे ग्लैंड जो हार्मोन का सिक्रेशन करता है उसे इंडोक्राइन ग्लैंड बोलते हैं, और ऐसे ग्लैंड जो एंजाइम का सिक्रेशन करता है एक्सोक्राइन ग्लैंड बोलेंगे। तो कॉर्पस लूटियम या प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का सिक्रेशन कर रहा है, इसीलिए इंडोक्राइन ग्लैंड बोलेंगे। आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन है कि enzyme hyaluronidase is synthesize in, यानी कि लाइसिन एंजाइम की बात कर रहा है, वो कहाँ पे सिंथेसाइज होता है, सिंथेसिस होता है तो गोल्जी बॉडी में होता है। गोल्जी बॉडी जो है एक्रोसोम में जो गोल्जी बॉडी होता है उसी में जो हायालुरोनिडेज का सिक्रेशन होता है, जिसे हम लोग स्पर्मलाइसिन बोलते हैं, वो करता क्या है, जो एग के आउटर लेयर को विटेलाइन मेम्ब्रेन को तोड़ के स्पर्म के न्यूक्लियस को अंदर डालता है, ठीक है। आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है in mammals maturation of sperm takes place at a temperature, यानी कि मैमल्स में स्पर्म का जो मैचुरेशन होता है कितने टेम्परेचर पे होता है, तो बॉडी टेम्परेचर से दो से लेकर ढाई डिग्री टेम्परेचर कम पे होता है, ठीक है। दो से ढाई डिग्री लो टेम्परेचर पे जो होता है स्पर्म का मैचुरेशन होता है। इसीलिए तो स्क्रोटम आता, स्क्रोटम होता है ताकि जो है Testis हैंगिंग रहे रहे। आंसर हो जाएगा आपका सी।
नेक्स्ट है कि middle piece of mammalian sperm, mammalian sperm का मिडिल पीस में क्या होगा? तो उसमें जो है माइटोकॉन्ड यहाँ माइटोकॉन्ड्रिया सेंट्रियोल होगा, माइटोकॉन्ड्रिया सिर्फ होगा, सेंट्रियोल सब होगा, न्यूक्लियस और माइटोकॉन्ड्रिया होता है। आंसर डी है। नेक्स्ट है onset of pregnancy, pregnancy start होते ही क्या हो जाएगा? स्टिमुलेट द टेस्टोस्टेरोन सेक्रेशन नहीं, इनहिबिट द फर्दर ओवुलेशन, यानी जैसे प्रेगनेंसी होगा तो ओवुलेशन रुक जाएगा, यानी अंडे रिलीज रुक जाएगा। ठीक है, आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर। नेक्स्ट है Sertoli cell occurs in, Sertoli cell किस में होता है? ह्यूमन Testis में होता है, सर्टोली सेल लीडिंग सेल और ठीक है, फ्रॉग के Testis में नहीं होता है, Ovary में तो नहीं होता है, फ्रॉग के Ovary में नहीं होता है। आंसर हो गया ए। नेक्स्ट है विच इज़ करेक्ट, कौन सा है? Menstrual cycle present in all mammals, बिल्कुल सही बात है, ऑल मैमल्स में नहीं, नहीं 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 गलत है कि सिर्फ प्राइमेट्स में होता है। ठीक है, menstrual cycle present in primates, all primates सही है, जैसे मंकी हो गया, गोरिल्ला हो गया, ह्यूमन बीइंग हो गया, ये प्राइमेट है। और नॉन प्राइमेट में जो है जैसे काऊ हो गया, कैट हो गया, ये सब में क्या होता है? ऑस्ट्रस साइकिल होता है। ये भी तो मैमल्स हैं, इनके सभी मैमल्स में Menstrual cycle नहीं होता है। तो आंसर हो गया बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि yellow corpus luteum occurs in mammals in, तो यानी कि येलो कॉर्पस लूटियम कहाँ पे होगा, यही बात बोल रहा है ना। बोला heart to initiate the heart beat नहीं, skin to function the pain receptor नहीं, brain and hemisphere connect the cerebral hemisphere नहीं, ovary for secretion of progesterone, बिल्कुल सही बात है। अभी तो बताए हम कि ग्राफियन फॉलिकल में ओवुलेशन होता है तो बन जाता है कॉर्पस लूटियम, और कॉर्पस लूटियम जो है इंडोक्राइन ग्लैंड का काम करता है, दैट मीन्स वो हार्मोन का सेक्रेशन करता है। तो कौन सा हार्मोन सेक्रेट करता है? तो वो प्रोजेस्ट्रोन का करता है। आंसर डी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि female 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 gland corresponding to prostate of male, कौन सा? बर्थोलिन ग्लैंड नहीं, बल्ब यूरेथ्रा ग्लैंड नहीं, क्लाइटोरिस, ये तो भाई साहब Penis के होमोलोगस होता है, ये भी नहीं, none of this, none of the above. Answer हो जाएगा डी नंबर। नेक्स्ट है what would happen if vasa deferentia of men are cut, अगर वासा डिफरेंशिया को कट कर देंगे तो Testis में जो स्पर्म बन रहा था वो तो आएगा नहीं, तो स्पर्म में जो है स्पर्म आर नॉन मोटाइल, गलत बात है ये। सीमेन विदाउट स्पर्म, सीमेन में स्पर्म नहीं हुआ, यही सही है। ठीक है, बाकी सब आंसर गलत है, तो आंसर हो जाएगा सी नंबर। इस तरह से जो है सारा क्वेश्चन जो डिस्कस कर लिए हैं बीस का बीस। आपको करना क्या है, अच्छा लगे तो दोस्तों में शेयर कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। Thank you, thank you for watching.